जेहिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपर हिंदी साहित्ते से संबंदित महत्तुपुन कौस्चन आंसर वीडियो को पूरा वस्त देखना है एक कौस्चन आपके टीजीटी पीजीटी में मूर्टे ग oluyor किस विदा की रचना है ए आपको बताना ही इस संसमरण है आत्म कथ atau रेखा चї या जीवनी है यह आपकी चार विकल्ब दिएह होंगे आंसर अगर आपसे बनता है तो कमेंट में आंसर जरू बताएं क्या होगा सही आंसर, माटी की मूर्तें पूचा है, तो ए जो क्या है, किस विदा की रचना है, तो रेखा चित्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, यहाँ पर पूचा है कि माटी की मूर्तों, माटी की मूर्तें के लेखक कौन है लोचन प्रसाद पांडे है राम प्रक्ष बैनिपुरी है राय देवी प्रसाद पूर्ण है गया प्रसाद सुकल सने ही है तो question number 12 का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्ब नमबर B राम प्रक्ष बैनिपुरी राम प्रक्ष बैनिपुरी आपका सही आंसर है question number 13 क्या पूछा है तो यहाँ पर आपका यहाँ पर दिया गया है question number 13 देख लेते हैं question number 13 बनार्सी दास चतुरवेदी के रेखा चित्र है रेखा चित्र सेतु बंद या उप्रोक्त दोनो या इसमारिका question number 13 है महत्तु पूण है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर होगा बैए आपका सही आंसर विकल्प number C आनिके उप्रोक्त दोनो रेखा चित्र और सेतु बंद आपका सही आंसर है देखे रेखा चित्र सेतु बंद बनार्सी दास चतुरवेदी का रेखा चित्र है और अंगले question यहाँ पर question number 14 क्या पूचा है तो बहें देख लेते हैं अमिट रेखाएं के संसमरण रेखा चित्र कार हैं कौन है अमिट रेखाएं के संसमरण रेखा चित्र कार कौन है विश्णू प्रभाकर है देविन सत्यार्थी है सत्यवती मलिक है सिवपूजन सहाय है तो आपका सही आंसर होगा महत्यपुन question है विकल्प number B सही आंसर है सत्यवती मलिक आपका यहाँ पर सही आंसर है विल्कुल सही सत्यवती मलिक आपका राइट आंसर है question number आपका पंद्र है यहाँ पर दिया गया है क्या पूँचा है महादेई बर्मा का रेखा चेतर इनमें से कौन सा नहीं है नहीं है पूँचा है तो बताइए अतीत के चल चेतर इसमेर्टी की रेखा पत के साथ यह अपरोक सभी तो आपका यहाँ पर सही आंसर है अपरोक सभी है पूँचा है आपसे यहाँ पर देखे नहीं है पूँचा है तो यहाँ पर देखे अपरोक सभी राइट आंसर है हिंदी के संस्रमानात्मक रेखा चेतर साहित की स्री ब्रद्दी महादेई बर्मा ने महात्वण युग दिय दिया है इन्होंने अतीत के चल चेत्र है इसमिर्थी की रेखा है पत के साथी और मेरा परिवार इनके जो है रेखा चेत्र महत्पुर्ण रेखा चेत्र माले जाते हैं तो नहीं पूंचा है लेकिन यहां पर इनके जो हैं सभी हैं तो प्रोक सभी आपका राइट आंसर यहां तो question number 16 है और आपका सही answer क्या होगा तो 16 का सही answer है विकल्प नंबर एक यानि कि पत्के साथ ही आपका यहाँ है पर राइट आंसर है पत्के साथ ही इसमिर्ति की रेखाए रेखांकर के रचनाकार कौन है तो अब भी पड़ा इसमिर्ती की रेखाएं रेखांकन के जो रचिनाकार हैं वह महादेवी बर्मा जी हैं कौन है महादेवी बर्मा तो विकल्प नमबर बी आपका सही आंसर है ये क्वोस्चन बहुत ही महत्पूर्ण है आपके और क्वोस्चन नमबर आपका 18 पूचा है मह चल्कांतर पाथी निराला अयुद्धय सें उपाध्याय हरिवाद तो आपका हिहां पर सही आंसर है यहां पर बिकल्प नमबर डी राइट आंसर होगा तो यहां पर दिया ग्या है क्वोस्चिन नमबर 19 क्या पूच्छा है देख लेते हैं क्वोस्चिन नमबर 19 है जी ने किस रच्छना में पशूपक्षियों की रेखा चित्र जो हैं प्रस्तुत्किये हैं तो बहित रच्छना आपके लिए बताना है महादयी बर्मा का रेखा चित्र है मीरा परिबार 1972 का है और पसुपक्षियों के चित्र इसमें उकिरे गए है पत के साथी 1956 में उन्होंने समकान लेकों के संस्रनात्मक चित्रों का संकलन इसमें किया है पत के साथी अंगला question क्या पूँचा है तो यहाँ पर question number 20 पूँचा है और आपका सही आंसर है यहां पर नहीं पूंचा है तो मंटो मेरा दुस्मन आपका यहां पर सही आंसर है मंटो मेरा दुस्मन यह रेखा चित्र नहीं है महादरी बर्माजी का यह जो है उपेननात अस्क का संसुनन माना जाता है मन्टो मेरा दुस्मन अंगले कॉस्चिन क्या पूँचा है तो कॉस्चिन नमबर 21 आप से यहां पर पूँचा गया है निम्न में ऐसे कौन रेखा चितर बिधा की रचना नहीं है तो बताईए कठ गुलाब चन बोले कण मुसकाई पुरानी इस मिटिया रेखा है वोल उठी कॉस्चिन नमबर 21 से महत्वपूण है और इसका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर विकल्प नमबर 1 कठ गुलाब यह रेखा चितर बिधा की रचना नहीं है कठ गुलाब जो है प्रतेष्टित हिंदी कताकर मुर्दूला गर्ग जो है इनका नवीनतम उपन्यास माना जाता है कठ गुलाब और अंगला कॉस्चिन क्या पूँचा है तो यहाँ पर दिया गया है आपका अंगला कॉस्चिन कॉस्चिन नमबर 22 कि महावीर प्रसाद दबेदी द्वारा रचत संसमर्ण नहीं है नहीं यहाँ पर पूँचा है महावीर प्रसाद दुच्छिन नहीं है तो आपका यहाँ पर सwiązी आंसर क्या होगा 22 का B Right आंसर है ë इठका नमबर B आपका सही आंसर होगा question number आपका यहाँ पर देख लेते हैं यहाँ पर question number क्या पूछा है 23 तो question number 23 है निमलेकित में से कौन सा संसमरन रेखा चितर विधा की रशिना नहीं है पदम पराग, माटी की मूरते, अतीत के चल चितर या जोती बिहाग यह बताना है आपके लिए यहाँ पर कि जो संसमरन रेखा चितर की विधा नहीं है तो कौन सा नहीं है तो यहाँ पर राइट आंसर होगा जोती बिहाग आपका सही आंसर है question number 34, 24 पूछा है आपसे यहाँ पर सिर्राम सर्मा की बोलती पृत्मा रचिना की बिधा है यह रेखा चितर है, आत्मकथा है, संसमरन है, जीवनी है तो 24 का आपका जो सही आंसर है भहे आपको बताना है तो आपका राइट आंसर है रेखा चितर यानि कि विकल्प नंबर ये आपका यहाँ पर सही आंसर है रेखा जित्र आपका राइट आंसर है Question number आपका यहाँ पर अंगला क्या पूंचा है तो Question number 25 यहाँ पर देख लेते हैं देखे यह है आपका यहाँ पर Question number 25 बोलती प्रित्मा की रचिनाकार इनमें से कौन है Q25 में बताना है पदमसेş सर्मा है, सिरिराम सर्मा है, बणारसी दास चतृर बेती है, सेट गोबिंद दास है, तो आपका यहांपर सही आंसर क्या होगा? यहांपर राइट आंसर होगा, बोलती पृतिमा की रचिनाकार है सिरिराम सर्मा आपका सही आंसर है, विकलब P basketball number 2 यानिकी सिरी राम सर्मा आपका सही आंसर है जंगल के जिव के रचिना कार माने जाते हैं थया जन्र नम्होज़े दिए कोषिन आपका डबल हो गया है उन्होजे देख लेते हैं देखे परहना पद्म सेह सर्मा की रचना का नाम है तो हिंदी में रेखा चित्र के पिर्थम रचेता पद्म सेह सर्मा और इनकी रचना का नाम क्या है पद्म पराग या दस तस्वीरें पत के सांती रेखाएं और रेखा और रंग तो इनकी रचना है पद्म सेह सर्मा की कौन सी है पद्म प पराग आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक राइट आंसर है हिंदी के प्रारंबिक संस्मर्ण रेखा चित्रों की पिरवर्ट तक पद्म सें सर्मा माने जाती हैं और इनकी रचना है पद्म पराग जो की क्या है यह रेखा चित्र है और पत के साथ ही यह क्या है महाद रिपोर्टाज से संब्वंदित भौत ही महत्तपून कॉस्चन आंसर। रिपोर्टाज से संब्वंदित फस्ट कॉस्चन आपका यहां पर पूँचा है। रुपोर्टाज का आरंब माना जाता है Q2 क्या पूँचा है आप से यहाँ पर तो देख लेते हैं Q2 है नभीन रुपोर्टाज की परंपरा किस रचना से आरंब होती है तो नभीन रुपोर्टाज की जो परंपरा आरंब होती है बहे कौन सी रचिना से होती है लक्षिमी पुरा, बंगाल का अकाल, तूफानों के बीच या स्वाराज्य भबन तो दो का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा बहे है आपका लक्षिमी पुरा आपका सही आंसर होगा लक्षिमी पुरा बिल्कुल सही आंसर बताए है यहाँ पर पूचाए आपसे यहाँ पर कि लक्षिमी पुरा किस विधा की रचिना है यह यात्रा बृत्त है रिपोर्टाज है निबंद है या डाइरी है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नमबर आपका C. Right Answer होगा. रिपोर्टाज. रिपोर्टाज पढ़ रहा है. अपने यहाँ पर रिपोर्टाज विकल्प No. C. आपका राइट अंसर है. लक्षी पुरा. किस विदा की रशना है तो रिपोर्टाज आपका सही आंसर. question number 4 है हिंदी साहित के पहले रिपोर्टाज लेखक होने का सिरे प्राप्त था भारतेंदु हरिश्चंद जी को सिवदान सेंच चौहान हावी प्रसाद दुबेदी आनंद कौत सायन तो आपके हैं यहाँ पर right answer है क्या है right answer तो यहाँ पर विकल्प number C right answer है सिवदान सेंच चौहान सिवदान सेंच चौहान इनको जो है पहले हिंदी साहित के पहले रिपोर्टाज लेखक होने का सिरे प्राप्त है सिवदान सेंच चौहान अल्मोडे का बजार किस विधा की रचना है तो जीबनी है प्रगीत है रिपोर्टाज है यात्रा प्रत्त है तो पांच का आपका जो सही आंसर है 2013 में एक कौस्चन पूँचा गया था टीजीटी में और अल्मोली का बजार ये क्या है रिपोर्टाज है विकल्प नंबर आपका B right answer है रिपोर्टाज फ्रांसी सी भासा का सब्द है अगर पूँचा जाए रिपोर्टाज किस भासा का सब्द है तो फ्रांसी सी भासा का सब्द माना जाता है रिपोर्टाज अंगला कॉस्चन क्या पूँचा है तो यहाँ पर दिया गया है अंगला कॉस्चन सही आंसर है यहाँ पर इसके जो लेकक पूझा है तो विकल्प n.C. गुप्त आपका सही आंसर यहाँ पर हैँ बंघाल का अकाल रिपोर्टाज का क्या होगा कौस्चिन न. नमबर साथ है महत्वपूर्ट है बंघाल का अकाल रिपोर्टाज है अगर पूँचा जाए बंगाल का अकाल किस विदा की रचिना है तो रिपोर्टाज है और इसके जो लेखक है वह कौन है तो आपका साथ का राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा देखे बंगाल का अकाल रिपोर्टाज के लेखक प्रकास चंद्र गुप्त हैं प्रकास चंद्र गु के बीच महत्वपुन इस्थान रखता है और question number आपका यहाँ पर आठ पूँचा है क्या पूँचा है देख लेते हैं बंगाल का काल नामक रुपोर्टाज किसकी रचना है तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा यहाँ पर भी आपका बही आंसर है क्या राइट आंसर यह जो है प्रकास चंद गुप्त जी का है यहाँ पर भी बिकल्ब में आपके नहीं दिये गए प्रकास चंद गुप्त तो इनमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर होगा क्वश्चन नमबर 9 पूँचा है आपसे कि तूपानों की बीच नामक रिपोर्टाज के लेखक कौन है सिब्दान से चोहान है रांगे रागव है धर्मबीर भारती है या फिर समसिर बहादर से हैं तो क्वश्चन नमबर 9 है चार विकल्प आपके आपर देगा है तूपा गया है देख लेते हैं तूपानों के बीच किस विधा की रचना है तूपानों के बीच किस विधा की रचना है यह आपको बताना है तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नमबर 1 आनिकी रिपोर्टाज है तो विकल्प नमबर 1 आपके यहाँ पर सही आंसर ह 1941 में बंगाल के भीशन अकाल की काली छाया को रंगी रागाव ने रिपोर्टाज के माध्धाम से ससक्त सेलियं ब्यक्ति किया है यह रिपोर्टाज जो है तूफानों के बीच में सीरसक से हंस पत्री काम प्रकासे थुआ था तूफानों के बीच और रिपोर्टाज किस पत्री काम प्रकासे थुआ था अगर इस परकार का कॉस्चन पूशा जाए तो हंस पत्री का में प्रकासे थुआ था रंगे रागाव इसके लेखाक है और तूफानों की बीच के सविदा की रचना है तो यह रिपोर्ट आज है तो इस पिरकार अपने यहाँ पर भूत ही महत्तुपन कॉस्चन कम्पलीट हुए कैसा लगा यह वीडियो कमेंट में जरू बताएं अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल क किले जहिन